यह मेरा लास्ट वीडियो है मैं पिपलियाना स्कुएर तिलक नगर इंदौर में रहती हूं बहुत सारे बड़े बड़े नेता पॉलिटीशियंस तिलक नगर ठाने के अधिकारी टी आईजी एससपी एसपी सब लोग इस बात से अवेर हैं कि मैं यहां ग्रेटर ब्रिजेश किश्वरी में रहती हूं यहां पर मैंने 40-45 हैंडिकेप इस्ट्रे डॉक्स को शेल्टर दिया हुए जिनको मैं डेट साल से पाल रही हूं अपनी खुद की अर्णिंग से समाल रही हूं यह पहली बार है जब मैंने पूरे इंदौर से हेल्प मांगी है दस महीने से तिलक नगर इंदौर थाने की पुलिस मेरे साथ इतनी बद्दी बद्दी चीजें करा रही है इस एरिया में लोगोंने कसाई खाने खोले हूए भेडों के बखरी के अवेद अतिक्रमन कर रखा है सोसाइटी गार्ड दस-दस बारे-बारे हजार पे बेड बखरियां यहां पर प आए कि मेरे घर के सामने बैठके लोग ड्रक्स लेते शराब पीते हैं शाम के पांच बजे के बाद मेरा घर से बाहर निकलना मुश्किल हो जाता है मैं तिलग नगर की पुलिस को कमप्लेंड करती हूँ तो तो तिलग नगर की पुलिस कहती है क्योंकि आपके घर में कोई वाइरिल की थे जब मेरा हाथ तोड़ा गया था जब मेरा फोन तोड़ा गया था पुलीस मुझे इतना जादा हुबिनेट कर रही है इतना जादा टॉचर कर रही है कि दस महीने से किसी तरह सिच्वेशन सेटल डाउन करने की कोशिश करी हूँ ये सोचके कि अगर मैं यहां से जाओं तो ये 40 बच्चे होमलेस हो जाएंगे तीन दिन पहले मेरे 3 साल के पले-पले कुते को इन बेड़ बकरी वालों ने गेर के मा डाला उसका गला टूटा हुआ था चारों टाइगे टूटी हुए थी और जब मैंने बोला कि मैं फ़य करांगी कल पोस्मार्टम होगा तो अकले दिन उसकी डेड़ बाड़ी भी गायब होगी अनिमल वेलफियर की बाते सुन-सुनके मैं बिल्कुल परेशान हो चुकी हूँ में फॉस्टर करी हूं प्री में शेल्टर दिया हुआ है इसलिए कि इन बच्चों को किसी जगे के और किसी इंसान के ज़रूरत है तीन दिन पहले मरी बच्ची को मार दिया गया और एक बच्ची भी तक तीन दिन से मैं थाने के चक्कर काट रही हूँ ती लग नगर थाने का T.I. literally बत्तमेजी कर रहे हैं और साफ साफ कपलेन लेने से मना कर रहे हैं मुझे लगादर जान से माने की धंकिया दीज आ रही है मुझे बोला जा रहे कि जो तो कुते मरे वो मरे बाकी को बचा ये मेरा लास्ट वीडियो है क्योंकि पिछले 10 महिने का इन 40 बच्चों को बचाने के लिए मेरा स्ट्रगल ये रहा है कि मेरे साथ attempt to sexual abuse हुआ है मेरे साथ attempt to physical abuse हुआ है मुझे socially abuse किया गया है मुझे verbally abuse किया गया है मुझे financially जितना abuse भुगतना पड़ना है वो अलागे मैं कोई काम नहीं कर पा रही हूँ मैं रात को तके के नीचे चाकू रख के सोती हूँ तिलक नगरताने की पुलिस literally इस एरिया में drug supply कसा ही खाने मुझे दमका जा रहा है घर खाली करने के लिए नहीं तो बोलते की dead body भी नहीं मिलेगी जिस तरह से जितने cruelty से मेरे कुट्ट को गेर के मारा है और जिस तरह से दूखरा बच्चा missing है मुझे कोई उम्मीद नहीं है इस बात की मुझे के मैं हापे प्रोटेक्टिड हूँ या भाकी बच्चे नहीं मरेंगे अगर मुझे कोई स्टॉक करता है तो पुलिस बोलती है आप अकेले क्यो रहते हो तिलंग नगर ताने की पुलिस मुझे लिटरली उल्टे मैं एड़ी कॉंस्ट ओफ माई लाइफ माई सेल्फ रिस्पेक्ट माई रेपटेशन इन चालेस बच्चों को बजाने के कोजिश कर रही हूँ लेकिन लेकिन क्योंकि तिलंग नगर ठाड़ेगी पुलिस के हिजाब से मुझे शादी करके दो बच्चे पैना करके किसी आदमी के साथ रहना चाहिए था और इन चालेस बच्चों को पाल के अंके ले रहकी मैंने कोई बहुत बड़ा क्रेम किया है और जिस सरे मेरे दो बच्चे गाया है तो बच्ची मेरे एक मजी है मैं नहीं चाहती हूँ कि मेरे घर में घुषके यही अरकत मेरे साथ की जाए अभी पास मिनट पहले मुझे दस आदमी उने लिटरली गेर के दबगाया है कि मार के काट के डाल देगे गार में यह कर देगे वो कर देगे मैं यह सब सुनते सुनते लड़ते लड़ते बहुत परेशान हो गई हूँ इन दोर में निया है शासन व्यवस्ता प्रशासन कौस परपस नाम की कोई चीज नहीं है कोई लड़के आखे ले कुछ नहीं कर सकती एक बॉइपरेंट एक हस्बिन एक आदमी साथ में चाहिए यह चाहिए क्योंकि इन दोर का प्रशासन मेरी एक्जिशन्स को मानने से साफसा मना करता है तो अब मैंने डिसेड के हैं कि मैं अपना सब कुछ लगा के भी इतना कुछ बुगतने के बाद भी सफर करने के बाद भी कुद को भी नहीं बचा पा रहे हैं तो मैं इन बच्चों को कैसे बचाओंगी मुझे बोला गया है कि जो बोला है बोल के भी नहीं बता पारी हूं सो नंबर के पुलिस में बेटावा आदमी मुझे कहता है कि गटा कोट के इसी घर में गाड जेगा कोई मैडम बता भी नहीं चलेगा आपको पूछने कौन आएगा अगर मेरे साथ कुछ हो जाए तो मेरे 40 बच्चे जो है इनका क्या होगा कि तो बढ़ जाएंगे बटाग जाएंगे जलकों पे I am literally forced मेरा मन कर रहे हैं मैं suicide कमिट कर दूँ ते लग नगर इन दौर थाने की पुलिस मुझे pressurize कर रहे है suicide कमिट करने के लिए या बैठके इंतजार करूँ कि मेरे साथ कोई बड़ा accident हो जाएंगे वह मैं नहीं कर सकती I am literally broken तिलक नगर इन दौर थाने की पुलिस बहुत घड़े हैं बहुत नीच है murder से पैसे कमाती है, drug से पैसे कमाती है, अब अधाती कर्मट से पैसे कमाती है जानवरों के illegal supply से पैसे कमाती है और अगर कोई यह बत बोल दे तो उसका जीना हराम कर देती है, उसका survival मुश्किल कर देती है मैं दस महिने से इंदौर के लोगों को यह सब इंफॉर्म कर रही हूँ, कितने जारे politicians, कितने जारे NGOs, सब यह बात जानते है पहले animal welfare का harassment और तिनक नगर इंदौर पुलिस का torture तो रुकी नी रहे कि मैं इसलिए कि मैंने इंकी पॉल कॉल दी मेरे पाइस कोई option दी, इसके लावा कि मैं suicide कमेंट करना हूँ मैं अपने सामने इन बच्चों को ऐसे torture होके मरता हूँ नहीं देख सकते जिनके लिए मैं अकेली पड़ी हूई हूँ, जिनके लिए मैंने अपना career, अपनी self-respect reputation सब को चोड़ दिया यह message पूरे इंद्वार के लिए कि मैं जो भी करना हूँ उसके लिए तिलक नगर थाना पूरी तरह होल सोल रिस्पॉंसिबल है तिलक नगर थाने की पूलिस मुझे literally torture कर रही है तिलक नगर का पूरा पूलिस स्टाफ मुझे इतना humiliate करता है इतना हैरेस करता है mentally, socially, public, गली रप्तिन उन्हें आत्वार कर दी मेंने पली पल्ए एकुत्य को मरवा दिया, इक को किड्डाप करा दिया मुझे लगाता है गंदी-गंदी गालीय दिलवा रहे हैं धंकया दिलवा रहे है मुझे टिलक नगर इन दौर के शॉसन मेवस्ता पर कोई भरूसा नहीं है मुझे इनसे किसी तरह की अर्ट की कोई उम्मीद नहीं है ये लोग मुझे मरवा डालेंगे और पता नहीं मेरे साथ क्या करवाईगे मेरी लाइब का कॉस मेरी सारी स्ट्रेंट तिनक नगर इंदौर पुलिस ने कतम कर दिये मेरी और मेरे 40 बच्चों की लाइब पुरी तरह डिस्ट्रॉय कर दी इन दौर पुलिस पुरे देश की सबसे घड़िया सबसे नीच पुलिस है इनका बस चले तो ये कुत्तों के भी टेड़ बोड़ी बेज के उसे पैसे कमाए